घबराव मत और रोभी मत धीरज रखो ये कुछ दिन का समय तुम अपने कर्म कर लो और चिंता मुझ पर छोड़ कर बैठ चाओ क्योंकि आगे मैं संभाल लोंगा देख लोंगा कि आगे क्या कैसे करना है जितनी परवा तुम्हें तुम्हारे परिवार की है उतनी परवा तुम्हारे साई को भी तुम्हारी और तुम्हारे परिवार की है तो निश्चिंत रहो मेरी इन बातों से आगे की यात्रा बहुत सुखद होने वाली है जो लोग गलत बाते गलत व्याभार करते हैं और दूसरों के बारे में गलत अफवाहे फैलाते हैं उन लोगों से जितना हो सके दूरी बनाए रखो फिर चाहे वो लोग का ओधा कैसा भी हो दूर रहना अपनी संगत हमेशा अच्छी रखनी चाहिए तुम्हारे काम में तुम्हें जितनी परिशानी दिख रही है न कि तुम्हारे सपने पूरे होने में जितने गड़े जितने काटे तुम्हें नजर आ रहे हैं उतना ही सीधे रास्ते से तुम वहां तक पहुँच जाओगे मुझ पर विश्वास है न, तो मेरे विश्वास पर बैठो जो मैं आदेश देता जाओ, उसे बस पालन करो और फिर देखना तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी हो जाएगी एक बात याद रखना, कि कोई तुम्हारी बारे में गलत भी बोले तो परिशान मत होना क्योंकि उसमें भी तुम्हारी ही भलाई हो जाएगी जो दूसरों को गलत बोलते हैं, दूसरों को नीचा दिखाते हैं और सोचते हैं कि इससे वो उपर हो रहे हैं या जीत रहे हैं या अपनी मन्जिल को पा रहे हैं तो वो गलत है जो तुम्हारे लिए बुरा बोलेगा, तुम्हे नीचा दिखाएगा उल्टा, उसका व्याभार पूरे सामाज में सबके सामने आ जाएगा तो इसलिए तुम्हे ना किसी के बारे में बुरा बोलना है, ना किसी को कोई प्रमान ही देने की जरूरत है तुम्हारा काम तो शांती से ही होगा क्योंकि तुम्हारा काम मैं कर रहा हूँ तुम्हारे काम में कोई भी बाधा नहीं डाल पाता ना कोई अपनी मर्जी चला पाता है तुम्हारी जिन्दगी में मालूम है क्यूँ क्योंकि तुम मेरे बच्चे हो जब तक मेरी मर्जी होगी मैं तुम्हें वहां रखूंगा जिस दिन मेरी मर्जी तुम्हें जहां ले जाने की होगी बस एक शन में ले जाओंगा जब तक सब सोचेंगे कुछ करने का तब तक सब हो चुका होगा क्योंकि तुम्हारा साई तुम्हें रोते हुए नहीं देख सकता कोई तुम्हें रुलाए, तकलीफ दे मैं उसे माफ नहीं कर सकता और इसलिए तुम्हें कहता हूँ कि मैं हूँ ना, मैं सब संभाल लूँगा सारी चिंताए मुझ पर छोड़ बहुत निश्चिंत होकर रहो औरों के साथ क्या हुआ इससे मतलब मत रखना लेकिन तुम्हें कोई चोट नहीं पहुचा सकता जिन से तुम प्यार करते हो ना, उनके लिए निश्चिंत रहो उन्हें भी कोई तकलीफ नहीं पहुचा पाएगा तुम बस अपने खाने पीने और शरीर पर बहुत ध्यान दो खाना वही खाओ, जो स्वास्त के लिए लाबकारी हो ध्यान रखना कि खाना उतना ही खाओ, जिससे तुम्हारा पेट बरे ना कम खाओ, ना ज्यादा खाओ, वरना ये तुम्हारे स्वास्त को खराबी भी पहुचा सकता है विशेश कर कहता हूँ ध्यान से सुनो, अपने खाने पर बहुत ध्यान देना बहुत खुश रहो, अभी तुम्हे बहुत उपर, बहुत आगे जाना है और जैसे जैसे तुम आगे बढ़ोगे न वैसे वैसे औरों को भी खीच खीच कर गड़े से बाहर करना उनकी भी जिंदगी सुधार्टे जाना मुझे बहुत खुशी मिलेगी जो मैंने तुम्हें दिया है उसे संभाल कर रखो वो सिर्फ तुम्हारे लिए है मेरे तरफ से आशरवाद